हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका studyrule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे pratisat ke sawal। ठीक है, हमने दो वीडियो प्रतिशत के देख लिए हैं, तीसरा वाला ये पार्ट है, ठीक है ना। तीसरा वाला पार्ट में हम लोग देखेंगे कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन। जैसे क्या है, पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि किस धन का 20% 160 के बराबर है, ठीक है ना। देखिए क्वेश्चन बहुत छोटा है लेकिन थोड़ा सा समझना है, कुछ कठिन, कुछ क्वेश्चन कोई भी कठिन नहीं है, ठीक है ना। आपको बस ध्यान से देखना है और समझना है, ठीक है ना। और कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि किस धन का, अब देखिए यहाँ पे किस धन का मतलब कि उस धन को हमको निकालना है, ठीक है ना। तो उस धन को हम लोग कुछ भी मान लेंगे, उस धन को हम लोग मान लेते हैं क्या, यक्स, ठीक है ना। तो उस धन को, धन को मान लिया हमने कितना, यक्स, ठीक। कह रहा है कि यक्स मतलब किसी धन का, का 20%, का मतलब आप जानते ही हैं, का मतलब क्या होता है, गुणा, ठीक है ना। और 20%, 20% का मतलब हमने आपको बताया है कि 20 बटे सौ होता है, ठीक है ना। 20 बटे सौ हो गया, इक्वल टू कितना है, 160। जैसे कि जैसे क्वेश्चन कह रहा है हमने वैसे के वैसे हमने लिख दिया, ठीक है ना। बस इसको हमको सॉल्व कर देना है और आपका आंसर तुरंत मिल जाएगा, ठीक है ना। यहां तक समझ में आ गया ना कि किस धन का, किस धन का हमने मान लिया है, उस धन को कितना यक्स मान लिया है, किसी धन का 20% 160 के बराबर है, तो उस धन को आप बताइए कि वो धन क्या होगा। अब देखेंगे, देखिए जो कट रहा है उसे कटा लेंगे, जीरो से जीरो यहाँ पे कट जा रहा है और ये दो से कट जाएगा कितने बार में आपका, पांच बार में। तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट भी कटा सकते थे कि बीस पच्चे सौ होता है, ठीक है ना। तो ये हो गया। अब नीचे पांच आ गया, तो आप नीचे जो पांच आता है उस, उस आ, मतलब यहाँ पे भाग है ना, भाग के रूप में था नीचे, और इस, यदि यही समीकरण में क्या होता है कि दूसरे तरफ जाएगा तो वो गुणा के रूप में हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे x की वैल्यू आपका क्या हो जाएगा, देखिए x की वैल्यू कितना हो जाएगा, पांच उधर जाएगा तो गुणा के रूप में हो जाएगा, तो 160 गुणते पांच हो जाएगा। और इसी को यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए पांच में जीरो का गुणा करेंगे जीरो होगा, पांच में छह का गुणा करेंगे पांच छह के तीस हो जाएगा, तीन पाँच एक कम पाँच और तीन एक आठ हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका 800, मतलब वह धन आपका कितना निकल गया जो हमने यक्स माना था, तो उस मतलब हम लोग 800 का 20% निकालेंगे तो 160 होगा, ठीक है ना। 800 का 20% निकालेंगे कित, कित, कितना होना चाहिए आपका, 160 होना चाहिए, और यही आपका जो धन है यही निकल गया 800, ठीक है ना। 800 निकल गया और यही क्या हो जाएगा आपका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है। कोई भी समझने में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि 80 का 60 कितने प्रतिशत है। ठीक है ना, 80 का 60 कितने प्रतिशत है। ठीक है ना, तो यहाँ पे जो हमारा समीकरण बनेगा 80 का 60, 80 का 60 कितने प्रतिशत के बराबर है, तो यहाँ पे लिखेंगे 80 का कितने प्रतिशत कह रहा है, तो हम वहां पे यक्स प्रतिशत मान लेते हैं और वो कितने के बराबर होना चाहिए, 60 के बराबर होना चाहिए। ठीक है ना, क्वेश्चन जो कह रहा है हमारे वही हिसाब से हम लोग करेंगे इसको। ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए क्या करेंगे कि ये हो गया आपका 80 और यक्स प्रतिशत को क्या लिखेंगे, यक्स बटे में 100 लिखेंगे और इक्वल टू कितना देंगे, यहाँ पे 60 देंगे। ठीक है ना, अब यहाँ पे देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। ठीक है ना, अब देखिए और यहाँ से दो से कट जाएगा, दो चार बार में कट जाएगा और ये पांच बार में कट जाएगा। ठीक है ना, चार बार में और ये पांच बार में। अब यक्स की वैल्यू जो हमारी आ जाएगी, नीचे से देखेंगे यहाँ से कर लीजिए। ठीक है ना, जो यक्स की वैल्यू आएगी आपकी, यक्स की वैल्यू यहाँ पे देखिए पांच का ऊपर चला जाएगा और चार क्या हो जाएगा, नीचे चला आ जाएगा। ठीक है ना, तो ये हो जाएगा आपका पांच गुणते साठ बटे में कितना हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। ठीक है ना, अब ये देखिए चार कट जाएगा कितने बार में, पंद्रह चौका साठ होता है ना, पंद्रह बार में ये कट जाएगा। ठीक है, पंद्रह बार में कट जा रहा है आपका, और ये हो जाएगा पंद्रह में पांच का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, पंद्रह पाँचे पचहत्तर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पचहत्तर आ जाएगा। और यही क्या हो जाएगा हमारा फाइनली आंसर आ जाएगा। मतलब कि यक्स बराबर कितना आ गया आपका, यक्स इतना पचहत्तर प्रतिशत। मतलब कि अस्सी का हम लोग पचहत्तर प्रतिशत निकालेंगे तो हमारा कितना आना चाहिए, साठ आना चाहिए। ठीक है ना, कितना आना चाहिए, साठ। यही क्या हो जाएगा हमारा फाइनली आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, दो क्वेश्चन हमने देख लिया, तीसरा वाला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए तीसरा वाला क्वेश्चन जो है आपका थोड़ा सा बस, थोड़ा सा बस कठिन है, लेकिन समझना है आपको। ठीक है ना, अब क्या कह रहा है, देखिए कोई भी क्वेश्चन कैसे भी बना दे रहा है, लेकिन आपको क्या है समझना है थोड़ा। ठीक है ना, समझना है, क्या समझना है, देखिए अस्सी के चौथाई का दस प्रतिशत कितना होगा। अब देखिए कितना छोटा क्वेश्चन है, लेकिन यहीं पे आपको थोड़ा सा समझना है। क्या है, अस्सी का चौथाई, अस्सी का चौथाई निकालेंगे तो देखिए अस्सी का जो चौथाई होता है, अस्सी का चौथाई होता है जो, उसको हम लोग एक बटे चार के रूप में लिख लेंगे। मतलब एक चौथाई कह रहा है ना, तो अस्सी का चौथाई मतलब कि चौथा वाला भाग कितना होना चाहिए, तो हम लोग किसी भी संख्या में चार से भाग दे देंगे तो उसका चौथाई निकल जाएगा। ठीक है ना, अभी चार का कह दे कि चार का चौथाई कितना होगा, तो चार में चार का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, एक आ जाएगा। मतलब कि चार का जो चौथाई भाग है वो आपका कितना है, एक है। ठीक है ना, तो वैसे ही इसको निकाल लेंगे तो इसका चौथाई निकाल लेंगे तो कितना होगा, ये देखिए अस्सी का चौथाई कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। चार से इसको काट देंगे दो बार में, चार दुना के आठ, बीस हो जाएगा। अब यही कह रहा है कि अस्सी के चौथाई का दस प्रतिशत कितना होगा। अब इसी बीस का हमको क्या निकाल देना है, दस प्रतिशत निकाल देना है। दस प्रतिशत का मतलब होता है दस बटे में सौ। बस हो गया क्वेश्चन आपका, बस यही क्वेश्चन था आपका। बस यहाँ पे हम लोगों को अस्सी का चौथाई निकालने के लिए बस थोड़ा सा यहाँ पे समझना है, ठीक। अब दस प्रतिशत निकाल लीजिए, वही आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ठीक है ना। आ गया आपका कितना, बस दो। कितना है आपका, दो, और यही क्या हो जाएगा, फाइनली आंसर होगा। मतलब अस्सी के चौथाई का दस प्रतिशत कितना होगा, दो, दस प्रतिशत कितना होगा, दो होगा, ठीक है ना। कितना होगा आपका, दो होगा, और यही क्या हो जाएगा, फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है ना। कोई दिक्कत हो आप कमेंट करके तुरंत पूछिएगा, ठीक है। अब देखेंगे अगला वाला क्वेश्चन। देखिए चौथा वाला जो क्वेश्चन हमारा है, चौथा जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा बस थोड़ा सा कठिन है। बस बीस यक्स का बीस प्रतिशत बीस के बराबर है, तो यहाँ पे कह रहा है कि यक्स की वैल्यू आप बताइए कि यक्स का वैल्यू क्या होगा, ठीक है ना, यक्स की वैल्यू क्या होगा। अब देखिए यहां से करेंगे कि बीस यक्स को यक्स ही रखेंगे, का का मतलब आप जानते ही हैं कि क्या होता है, गुणा होता है, और बीस प्रतिशत का मतलब होता है कि बीस बटे में सौ, ठीक है ना। बीस प्रतिशत का मतलब होता है बीस बटे में सौ इक्वल टू कितने दिया है, बीस दिया है, ठीक है ना। जैसे जैसे क्वेश्चन कह रहा था वैसे वैसे हमने लिख दिया, ठीक। अब देखिए यहां से देखिए कि एक जीरो से एक जीरो कट गया और एक जीरो से यहाँ पे एक जीरो कट गया, ठीक है ना, दो जीरो कट गया। यहाँ पे बचा आपका कितना, दो, यहाँ पे दो, और इधर इधर का पहले गुणा कर लेते हैं आपका, दो दुना के चार, दो दुना के चार एक्स हो जाएगा, और इक्वल टू इधर क्या बचा आपका, बीस बचा, ठीक है ना। इधर अब नीचे तो कुछ नहीं बचा, इसके वजह से हमने नीचे नहीं कुछ लिखा है। चार एक्स बराबर बीस हो जाएगा। और देखिए यहीं से हम लोग यदि एक्स की वैल्यू निकालेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा बीस बटे में आपका चार, बीस बटे में चार हो जाएगा, और चार से इसको काट देंगे कितने बार में, पांच बार में, और यही क्या हो जाएगा आपका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यदि इसी पांच को, इसी पांच को यदि हम लोग बीस में पांच का गुणा कर देंगे तो मतलब कितना हो जाएगा, बीस पचे सौ, और सौ का बीस प्रतिशत निकालेंगे, सौ का बीस प्रतिशत निकालेंगे तो कितना होना चाहिए, बीस होना चाहिए ना। तो यहीं पे यदि आप, आप लोग क्या करेंगे, पांच की वैल्यू यहाँ पे रख के, पांच की वैल्यू रख के यहाँ पे हल करके देखिएगा कि बीस के बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है ना। आ रहा है तो हमारा क्वेश्चन सही है और नहीं आ रहा है तो गलत है, ठीक है ना।
तो ये था आपका थोड़ा से बस अलग थे क्वेश्चन, ठीक है ना। क्वेश्चन बहुत आसान है, बस थोड़ा सा क्वेश्चन के पैटर्न को हमने क्या किया था, बदल दिया है, ठीक है ना, कि आप लोगों को भी हर प्रकार के क्वेश्चन मिल जाए, ठीक है। तो ये था आपका जो प्रतिशत का पार्ट नंबर थ्री था। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है ना। और आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।